दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे और जबरदस्थ होंगे मिन्स बीच में थोड़ा सा गेप हो गया थोड़ा सा कामकाज बढ़िया था विकज ओफिच ये जो एक चोटी सी बात आपके सामने काफी गेप हो गया है उसके लिए छमा चाते हैं फिर आज से फिर दुबारा ये चालू कर रहे हैं एक चोटी सी बात आज का जो चोटी सी बात है विकज बढ़िया बिकमिग इस मोर इंपोर्टेंट देन विकज यू हैव बिन जयनि आप कल क्या थे उससे भी ज़ादा इंपोर्टेंट है आप क्या बन रहें जैसे कोई-कोई बोलता है कि मैं स्कुल में बहुती ब्रीलिन स्टुडेंट था कॉलेजे में बहुती ब्रीलिंट स्टूडेंट था तो आज क्या हो आप जब थे लेकिन वो उसी को लेके क्या आप आगे बर सकते हों? नहीं न? लेकिन आज आप क्या बन रहे हो? that is more important. Similarly, मैं ये करता था, मैं वो करता था, ये बोल के क्या फाइदा आज के दिन में? अपना ही मिन्स गुनगान करना, कि मैं ये हो गया था, वो हो गया था, लेकिन आज क्या हो? that is more important. Who you are becoming is more important than who you have been. आप क्या थे? तो इसलिए आज का चोच पुटी सी बात है, उसमें हमें ये stress देना है कि हम क्या बन रहे हैं? कमी मिन्स ये भी कमी करेंट दिन में, आज के दिन में क्या बन रहे हैं? क्या मैं अच्छा स्टूडेंट बन रहा हूं? क्या मैं अच्छा महंती काम कर रहा हूं? मैं अब क्या मैं अपने जो काम है उसमें बहतर कर रहा हूं? पिछले साल मैं बहुत बढ़िया काम किया था. पिछले साल मैं मान लिजे मैं एक sales dealer हूं तो मेरा target इतना कर दिया था. वो तो एक aspect है. लेकिन क्या मैं क्या मैं current साल में, current financial year में क्या कर रहा हूं? कितना progress कर रहा that is more important. तो इसी लिए focus हमें करना चाहिए के हम दिन बाद दिन क्या बन रहे हैं? what we are becoming. तो यही कोट है, who you are becoming is more important than who you have been. we should focus on, हम दिन बाद दिन क्या बन रहे हैं? क्या हम बहतरी की तरफ progress कर रहे हैं? या चाहे वो छोटे से छोटे कदम ही क्यों ना हो? क्या हम अगर अपने health को improve करने का target लिए हैं? क्या हम थोड़ा-थोड़ा करके हमारा health को अच्छा रखने के लिए कुछ काम कर रहे हैं? पिछले साल में जीम जाता था, तो दो घंटा ये instrument करता था, ये exercise करता था, वो करता था, वो अलग बात. आज के दिन में मैं क्या कर रहा हूं? तो अभी के लिए छोटी सी बात इतना ही, आप सभी का दिन शुब हो, धन्यवाद।